Hello everyone, my name is Hitendra Chaudhary and I welcome to all of you to Prepp IAS. दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों ने NCERT की सीरीज स्टार्ट की है और हम लोग कर रहे हैं Geography की NCERT। इससे पहले हम लोग सिक्स्थ, सेवन्थ और एट्थ स्टैंडर्ड की NCERT कर चुके हैं और अभी हम लोग कर रहे हैं नाइन्थ स्टैंडर्ड की NCERT। तो आज हमारा थर्ड यूनिट है जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं इंडिया के drainage system के बारे में। तो ज़्यादा डिले नहीं करते हैं, सीधा काम की बात करते हैं। देखिए, जहां तक Geography का सवाल है तो drainage system बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस मैंने आज की क्लास में इंक्लूड किए हैं, लेकिन जैसे जैसे हम लोग आगे आगे बढ़ेंगे तो और भी ज्यादा मैं यूपीएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस यहाँ पे इंक्लूड करता रहूंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अपनी नोटबुक को तैयार कर लीजिए, अपनी एटलस को तैयार कर लीजिए, क्योंकि कुछ काम हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। कुछ होम असाइनमेंट अगर आपको मैं देता हूँ तो आप वो जाके बाद में उसको अपनी नोटबुक में करना है। देखिए, क्योंकि मैं यहां से यूपीएससी के क्वेश्चंस इंक्लूड करता हूं तो इसी से इसकी रेलेवेंस पता चलती है कि यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से ये चैप्टर कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, ज्यादा डिले नहीं करते हैं, सीधा काम की बात करते हैं। लेकिन क्योंकि drainage system के बारे में हम लोग पहले भी एक अपनी अलग से सीरीज चलाई थी हम लोगों ने, जिसमें मैंने ही आपको करवाया था कि इंडिया का रिवर्स, उनकी ट्रिब्यूटरीज और उनको याद करने के कुछ ट्रिक्स भी आपको बताए थे, है ना। I hope आप सभी ने वो सीरीज जरूर देखी होगी। अगर किसी ने वो सीरीज नहीं देखी है तो आपने कुछ क्या करना है, सिंपली वीडियोस में जाना है, playlist में जाना है। उस playlist में अगर आप जाओगे तो आपको इंडिया की रिवर्स, ट्रिब्यूटरीज और उसके ट्रिक्स वाली playlist आपको मिल जाएगी। नौ दस वीडियोस है वहां पे, जिसमें आप इंडस वाली, ब्रह्मपुत्रा, गंगा, यमुना और आपकी जो पेनिनसुलर river system है वो पूरे का पूरा आपको हर रिवर उसकी ट्रिब्यूटरी के साथ बताया हुआ है। क्योंकि इतना कॉम्प्लेक्स हो जाता है ना, कई बार इनको याद करना बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, तो आप वहां पे जाके उसको कर सकते हो। ठीक है, अलग से करवा रखा है। लेकिन जो आपकी NCERT के लेवल पे जो यहाँ पे दिया हुआ है उसको हम लोग यहीं पे करने वाले हैं। फिर से वही मैं डिस्क्लेमर देना चाहूंगा कि जिस NCERT में जो लेवल की चीजें बता रखी हैं, हम लोग अपने लेवल को उतना ही रखने की कोशिश करते हैं, ज्यादा एक्सपेंड नहीं करते हैं। आज की वीडियोस में मैं कुछ, मैंने कुछ एक्स्ट्रा चीजें यहाँ पे जरूर डाल रखी हैं, लेकिन वो ज्यादातर आपको मैं होम असाइनमेंट के लिए देने वाला हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए, drainage system का मतलब क्या होता है पहले तो आपके समझने की जरूरत है। जैसे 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 आपके घर में एक नाली होती है, है ना, जो मतलब जहां से घर का एक फाइनल आउटपुट होता है, तो घर का जितना भी वेस्ट मटेरियल होता है, चाहे आपका वो बाथरूम से आए, चाहे आपका वो लेटरिन से आए, चाहे वो आपका कहीं और से आए, किचन से आए, तो जो सारी की सारी चीजें हैं वो बाद में एक ही पाइप के अंदर एंट्री करती हैं और उसके बाद वो आपके घर से निकल के बाहर मेन उसमें नाली में चली जाती है ना, ऐसे कुछ होता है ना। तो यही है आपका drainage system. Drainage system का मतलब यही होता है कि देखिए, ड्रेन, ड्रेन क्या होता है? ड्रेन का मतलब होता है निकासी, और एक छोटी ड्रेन बोल देते हैं ना, छोट ड्रेन का मतलब होता है नाला, नाला भी होता है। तो जब छोटे छोटे नाले, छोटे छोटे स्ट्रीम्स जब आपस में मिलते हैं और वो एक ही पॉइंट पे एग्जिट करते हैं, उसे कहते हैं ड्रेनेज। क्या कहते हैं? ड्रेनेज कहते हैं। जैसे आपके घर में होता है, अगर इसको हम लोग लार्ज स्केल पे जाके देखें तो हमारी रिवर का भी एक drainage system होता है। जैसे मान लो अगर आप गंगा की अगर आप बात करो तो गंगा कोई एक रिवर तो नहीं है, बहुत सारी ट्रिब्यूटरी जो है वो चाहे राइट बैंक हो चाहे लेफ्ट बैंक हो, वो गंगा में आके मिलती हैं। उसके बाद वो किसी एक मेन रिवर का पार्ट बन जाती हैं। तो ये जो पूरे का पूरा जो रिवर्स होती हैं और उसकी ट्रिब्यूटरीज होती हैं, इसी को कहा जाता है एक प्रॉपर drainage system. अगर आप पर्टिकुलर एक रिवर की बात करते हो तो उसको हम लोग ड्रेनेज बेसिन कहते हैं। अगर कई सारी रिवर्स की बात करते हो तो ड्रेनेज उसको आप ओवरऑल drainage system भी कह सकते हो, ठीक है, जहां पे उसकी ट्रिब्यूटरीज, डिस्ट्रीब्यूटरीज वो सब के सब उसके आगे मिलती हैं। I hope आपको समझ में आ गया drainage system का मतलब क्या होता है। तो देखिए इसने क्या बोला है, कहता है the term drainage describes the river system of an area. जैसे हिमालय की बात करो, है ना, हिमालयन drainage system की अगर बात करें तो बहुत सारी रिवर हिमालय से निकलती हैं, तो उन सभी के सिस्टम को हम लोग बोल सकते हैं Himalayan drainage system. Are you getting this point? तो यहाँ पे क्या होता है, छोटी-छोटी जो स्ट्रीम्स होती हैं वो यहाँ से निकलती हैं, अलग-अलग डायरेक्शन में मूव करती हैं, लेकिन बाद में वो एक साथ आ जाती हैं। They, they come together, they come together and they become the part of the main river, है ना। और इसको ही हम लोग कहते हैं ड्रेनेज बेसिन। जब आप किसी सिंगल रिवर की बात करते हो तो इसको ड्रेनेज बेसिन कहा जाता है। बाद में ये रिवर और इसकी ट्रिब्यूटरीज मिलके किसी पर्टिकुलर जगह पे जाके वो फाइनली ड्रेन हो जाती हैं, जैसे आपका बे ऑफ बंगाल में या अरेबियन सी में, किसी लेक में भी हो सकती हैं, है ना। वो सारी की सारी चीजें यहाँ पे हैं। अगर हम थोड़ा सा क्लोजली देखें, क्या कहता है, कहता है कि अगर आप क्लोज ऑब्जर्वेशन यहाँ पे करते हो तो आपको एक चीज समझ में आएगी कि, अ, कोई भी एलिवेटेड जो एरिया होता है, मतलब जो थोड़ा सा you know mountain हो गया, कोई हिल हो गया, वहां से जैसे कोई माउंटेन यहाँ हो गई, अपलैंड हो गया, वहां से अलग-अलग जगह पे drainage system निकल सकता है। देखिए जैसे अगर मैं आपको बात करूं, जैसे इस, इस डायग्राम से हम सिंपल सा समझ सकते हैं। जैसे मान लो कि पर्टिकुलर एरिया है, इस पर्टिकुलर एरिया में ये जो है बीच वाला एरिया, ये कोई माउंटेन है, कोई माउंटेन है। तो कई बार आपने ऐसा ऑब्जर्व किया होगा कि इस माउंटेन के एक तरफ रिवर्स होती हैं, दूसरी तरफ रिवर्स होती हैं, और कोई भी रिवर इसको आपस में कट नहीं करती है। जैसे मैंने आपको वेस्टर्न घाट का एग्जांपल दिया था, है ना। जो रिवर्स वेस्टर्न घाट के वेस्ट में ओरिजिनेट होती हैं वो वेस्ट में ही फ्लो करती हैं, और जो ईस्ट में ओरिजिनेट होती हैं वो ईस्ट में ही फ्लो करती हैं। तो वेस्टर्न घाट को कहा जाता है वाटर डिवाइड, क्योंकि इसको कोई भी रिवर क्रॉस नहीं करती है। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि हिमालय भी एक वाटर डिवाइड है? नो, हिमालय एक वाटर डिवाइड नहीं है, क्योंकि कई सारी रिवर हिमालय को कट करके उसके अक्रॉस फ्लो करती हैं। तो Himalaya is not a water divide. India के अंदर तीन वाटर डिवाइड होते हैं। एक आपका है अरावली, ठीक है, एक आपका आता है विंध्या सतपुड़ा, और एक आपका आता है वेस्टर्न घाट्स। बेसिकली इंडिया में तीन ये मेजर वाटर डिवाइड पाए जाते हैं, कोई भी रिवर इनको क्रॉस नहीं करती है, ठीक है, आप समझ गए। अगर आप इंडिया के drainage system की बात करो तो हमारे यहाँ पे बेसिकली दो तरह का drainage system पाया जाता है। पहला है the Himalayan river drainage system और दूसरा आ जाता है आपका पेनिनसुलर river drainage system.
ठीक है, चलिए हिमालय वाली में और पेरी और पेनिनसुला वाली में थोड़ा सा फर्क होता है। हिमालयन जो रिवर्स होती हैं वो पेरिनियल होती हैं। पेरिनियल का मतलब ये होता है कि वो साल भर, उनके अंदर साल भर पानी होता है। देखिए जब जब रेनी सीजन होता है तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पानी हो जाता है। जैसे आजकल मानसून के सीजन में आप देख रहे हो कितनी ज़्यादा फ्लड वहाँ पे आई हुई है, क्योंकि रिवर्स वहाँ पे ओवरफ्लो कर रही हैं। लेकिन जब मानसून नहीं होता है तब भी इनके अंदर कुछ पानी होता है। वो कहाँ से आता है? क्योंकि जो स्नो होती है वो मेल्ट हो जाती है। हिमालयन जो रिवर्स होती हैं ये मोस्ट ऑफ द रिवर्स किसी ग्लेशियर से निकलती हैं। और ग्लेशियर क्या होता है? ग्लेशियर क्या होता है? रिवर ऑफ आइस होता है ना, तो वो जो आइस होता है ना ग्लेशियर में धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके मेल्ट होता रहता है और over a period of time वो किसी रिवर का पार्ट बन जाता है। अगर आप हिमालयन रिवर्स की बात करो तो बेसिकली हमारे यहाँ पे दो river system है, ठीक है, वैसे तो तीन है। एक हो जाता है हमारा इंडस river system, एक हो जाता है आपका ब्रह्मपुत्रा river system और एक आपका गंगा river system हो जाता है, ठीक है। तो इंडस, ब्रह्मपुत्रा और गंगा, और इनके बारे में हम लोग थोड़ा थोड़ा सा पढ़ेंगे। तो ये जो इंडस रिवर है, ब्रह्मपुत्रा रिवर है, ये क्या करती हैं, बहुत लॉन्ग डिस्टेंस कवर करती हैं ना, हजारों किलोमीटर ट्रेवल करती हैं और गोर्ज बनाती हैं। गोर्ज का मतलब क्या होता है कि जो माउंटेन को कट करके जो डीप वैली बनाई जाती है उसके हम लोग गोर्ज कहते हैं। ये आई शेप का भी हो सकता है, यू शेप का भी होता है, एल शेप का भी होता है, ठीक है, कई शेप का हो सकता है। जैसे आपका पिक्चर में दिखा रखा है ये गोर्ज है, तो आप यहाँ पे साइड में देख सकते हो, यहाँ पे स्टीप स्लोप होते हैं और ये बीच में यहाँ पे रिवर फ्लो करती है क्योंकि ये पहाड़ों को काट के निकलती है। तो इंडस भी बहुत बड़े बड़े गोर्ज बनाती है, ब्रह्मपुत्रा भी बनाती है, थोड़ा बहुत गंगा भी जब माउंटेनियस रीजन में होती है वहां पे गोर्ज बनाती है। अब देखिए, क्योंकि पहाड़ों में जो रिवर होती है वो बहुत ज़्यादा स्पीड में उसका वाटर जो है वो फ्लो करता है, और जितना ज़्यादा वाटर स्पीड में फ्लो करता है उसके अंदर उतनी ही ज़्यादा एनर्जी होती है, पावर होती है इरोजन करने की, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है ना, तो इरोजन की एक्टिविटी भी फास्ट हो जाती है। तो पहाड़ों से जब रिवर निकलती है तो काफ़ी ज़्यादा इरोजन एक्टिविटी करती है और अपने साथ कुछ ग्रेवल्स, रॉक, सिल्ट, सैंड वो सब लेके आती है। लेकिन जैसे ही वो थोड़ा आगे पहुंचती है, प्लेन्स में पहुंचती है, तो उसकी स्पीड हो जाती है स्लो, है ना, मिडल और लोअर कोर्स में स्लो हो जाती है। और जैसे ही वो स्लो होती है तो ये जो सिल्ट, सैंड वगैरह होती है उसको डिपॉजिट कर देती है। तो वहां पे मिलते हैं आपको डिपोजिशनल फीचर्स, जैसे आपका मिएंडर हो गया, ऑक्सबो लेक हो गया, ये सारी की सारी चीजें वहां पे बनाते हैं। देखिए यहाँ पे बिल्कुल कोर्स बता रखा है। तो रिवर आपकी यहाँ से स्टार्ट होती है, बिल्कुल टॉप से स्टार्ट होती है। जैसे अगर गंगा की अगर बात करें तो वो गंगोत्री से शुरू हुआ, तो गंगोत्री से चली पहले वो पहाड़ों के बीच में आराम से, ठीक है, यहाँ पे वो गोर्ज बनाती है, है ना, वी शेप वैली बनाती है, एल शेप वैली बनाती है, स्पर्स बनाती है। तो ये कुछ फीचर्स होते हैं, वाटरफॉल्स बनाती है। उसके अलावा वो आती है मिडल कोर्स में, जैसे मैं आपको बताऊं, जैसे वो हैदर, जैसे हरिद्वार के बाद, है ना, फिर वो यूपी में एंट्री करती है, तो वो आपका मिडिल कोर्स हो जाता है, यूपी, झारखंड, बिहार वाला रीजन। यहाँ पे वो रिवर क्या बनाती है, मिएंडर बनाती है। मिएंडर मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि ये जो पाथ होता है वो मिएंडरिंग होती है। मिएंडरिंग क्यों होती है? क्योंकि स्पीड काफी स्लो होती है, और जब स्पीड स्लो होती है तो डिपोजिशन भी होता है, जो सैंड सिल्ट वगैरह था वहां पे डिपॉजिट हो जाता है। लेकिन जैसे ही वो लोअर कोर्स में जाती है, जैसे वो वेस्ट बंगाल में जाती है या डेल्टाइक रीजन में जाती है, तो बहुत बहुत ज्यादा स्पीड स्लो हो जाती है। तो जो बहुत माइन्यूट सेडिमेंट्स होते हैं ना, वो भी डिपॉजिट हो जाते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं डेल्टा। क्या कहते हैं? डेल्टा। और यहाँ पे बनती है आपकी ऑक्सबो लेक। ऑक्सबो लेक मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका हूं पिछली क्लास में, I hope आपको वहां से याद हो गया होगा कि ऑक्सबो लेक क्या होता है। ठीक है, अब ये तो हो गया हिमालयन रिवर्स के बारे में थोड़ा बहुत। अब बात करते हैं पेनिनसुलर रिवर के बारे में। देखिए पेनिनसुलर रिवर जो होती है वो सीजनल होती हैं, देखिए क्योंकि वो किसी ग्लेशियर से तो निकलती नहीं है, क्योंकि वो मेजरली रेनफॉल के ऊपर डिपेंड करती हैं। तो ड्राई सीजन में वो मोस्टली उनका पानी बहुत ज्यादा रिड्यूस हो जाता है, और कई सारी पेनिनसुलर रिवर तो ऐसी होती हैं कि जो ड्राई सीजन होता है, विंटर सीजन में, वो कहीं भी ड्रेन नहीं करती है, क्योंकि उनका वाटर हम लोग पहले ही पूरे का पूरा कंज्यूम कर लेते हैं। हाँ, मानसून सीजन में वो पहुंचती हैं डेफिनेटली, और क्योंकि साउथ इंडिया के अंदर भी पॉपुलेशन तो बहुत सारी है, अब पानी तो उनको भी चाहिए, इंडस्ट्रियल एरिया है, तो इसीलिए जो सदर्न रिवर है ना आपको, जैसे आपकी कावेरी हो गई है ना, और भी बहुत सारे रिवर्स हैं साउथ इंडिया में, वहां पे आपको काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी देखने को मिलती है। अलग-अलग स्टेट्स आपस में झगड़ते रहते हैं, जैसे तमिलनाडु, केरला है ना, कर्नाटका, इनके बीच में डिस्प्यूट होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि ये रिवर सीजनल होती हैं। तो जब इनके अंदर पानी होता है मानसून के सीजन में, तब तो ये झगड़ते नहीं हैं, लेकिन जैसे ही पानी कम होने लगता है वो झगड़ने लगते हैं, क्योंकि पानी आपको बहुत सारी चीज़ों के लिए चाहिए, आपको इरिगेशन के लिए चाहिए, इंडस्ट्री के लिए चाहिए, डोमेस्टिक यूज के लिए चाहिए, है ना। तो वो भी बहुत बड़ा रीजन यहाँ पे हो जाता है। तो थोड़ा सा इसने फर्क बता रखा है हिमालयन रिवर के बारे में, पेनिनसुलर रिवर के बारे में, हालांकि डिफरेंस और भी बहुत सारे हैं, लेकिन अपनी NCERT के हिसाब से हम लोग इतने डिफरेंस को ही करेंगे। अगली क्लास में हम लोग थोड़े से और ज़्यादा डिफरेंसेस यहाँ पे आपको बताने की कोशिश करने वाले हैं। चलिए तो हम लोग देख लेते हैं अभी हिमालयन रिवर्स के बारे में। तो पहले हम लोग करेंगे इंडस river system. कौन सा करेंगे? Indus river system. देखिए इंडस river system की अगर आप बात करते हो तो क्या कहता है? कहता है कि इंडस रिवर वो तिब्बत से ओरिजिनेट होती है। कहां से? लेक मानसरोवर के पास में, वहां से ओरिजिनेट होती है। ठीक है, देखिए इसने पिक्चर भी यहाँ पे दिखा रखी होगी। यस, देखिए तो ये हो जाती है हमारी इंडस रिवर। ये जो आपको नजर आ रही है ना आपको, ये है आपकी मानसरोवर लेक। ठीक है, मानसरोवर लेक। कैलाश मानसरोवर की यात्रा करने जाते हैं लोग तो मानसरोवर लेक पे भी जाते हैं, एक हिंदू पिलग्रिमेज साइट है। यहां से निकलती है आपकी देखिए इंडस रिवर, तो ये आपकी इंडस रिवर निकली यहां से। ठीक है, निकलते निकलते पहुंची यहाँ पे आ जाता है आपका लद्दाख रेंज आती है, यहाँ पे आती है जास्कर रेंज। लद्दाख और जास्कर के बीच में से ये फ्लो करती है, फ्लो करने के बाद ये पाकिस्तान में एंट्री करती है। ठीक है, यहाँ पे जगह है अटोक, वहाँ पे एंट्री करती है। एंट्री करने के बाद वो पूरा पाकिस्तान के पंजाब रीजन से होते हुए यहाँ पे जाके अरेबियन सी में वो ड्रेन करती है, ठीक है। उसके अलावा हमारे यहाँ ट्रिब्यूटरी हो जाती है सतलुज, कहाँ गया, हम्म, तो यहाँ पे हमारी ट्रिब्यूटरी हो जाती हैं, इसको निकाल देता हूँ यहाँ से, हाँ, तो ये हो गया आपका सतलुज हो गया, रावी, चिनाब, झेलम, ठीक है, ये हो गया आपका ब्यास। ब्यास एक ऐसी रिवर है जो कंप्लीटली इंडिया में ही फ्लो करती है, ब्यास पंजाब में बिलोंग करती है, फ्लो करती है, पाकिस्तान में नहीं जाती है। उसके अलावा सतलुज, रावी, चिनाब और झेलम ये इंटर स्टेट रिवर्स हैं, मतलब ये इंडिया में ओरिजिनेट होती हैं, मतलब इंडिया से भी ट्रैवल करती हैं और पाकिस्तान से भी ट्रैवल करती हैं। यहाँ पे आप एक चीज़ देख लीजिए कि जो सतलुज रिवर है ये भी एक एंटीसीडेंट रिवर है, जो मानसरोवर, जो इंडस का जहाँ पे सोर्स होता है ना, उसी के पास में ही सतलुज का भी सोर्स होता है, तो दोनों लगभग एक ही जगह से निकलती हैं, ज्यादा गैप नहीं है इनके बीच में। तो आप यहाँ पे देख लीजिए जो रिवर होती है रावी, चेनाब होती है और झेलम होती है, ये पहले सतलुज में आके मिलती है, उसके बाद सतलुज जाके इंडस में मिलती है। हालांकि इनको हम लोग इंडस की ही ट्रिब्यूटरी बोलते हैं, लेकिन अगर आप बारीकी से देखो तो आपकी जो ब्यास, रावी, चिनाब और झेलम ये पहले सतलुज में जाके ड्रेन करती हैं, उसके बाद सतलुज जाके ड्रेन करती है इंडस के अंदर। यही एग्जाम में इस बार क्वेश्चन पूछा गया था 2021 में, और बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हो गए उनका, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या था, आ, पहले हम लोग इस क्वेश्चन को ऐसे कर चुके हैं। क्वेश्चन यही था कि हाँ, ये रहा क्वेश्चन आपका, ठीक है। With reference to the Indus river system of the following four rivers, three of them pour into one of them which joins the Indus river among the following, which one river is the that joins the Indus directly. तो सतलुज इसका आंसर था। तो देखिए आपकी NCERT से क्वेश्चन, पहले भी इसका क्वेश्चन को हम लोग कर चुके हैं, इससे ज़्यादा डिटेल में जाने का यहाँ कोई, कोई मतलब है नहीं, ठीक है। ये भी क्वेश्चन हम लोग पहले कर चुके हैं, ये क्वेश्चन सोइल वाला भी कर चुके हैं, हाँ ये क्वेश्चन हम ये भी हम लोग कर चुके हैं, ये तो खैर पॉलिटी वाला क्वेश्चन है, ठीक है। हाँ तो ये थोड़ा हम देख लेंगे यहाँ पे। खैर तो ये तो आपकी बात होगी हिमालयन रिवर्स की। तो जहां तक इंडस की बात है तो इंडस के बारे में इसने थोड़ा बहुत वही जो मैंने चीज़ें आपको बताई हैं वही इसने बताया है। तो उसके बाद क्या करती है, इंडस जो है मानसरोवर लेक से ओरिजिनेट होती है उसके पास से। उसके बाद ये जास्कर, कौन कौन सी रिवर इसमें आके मिलती हैं, जास्कर, नुब्रा, श्योक और हुंजा, ये इसके ट्रिब्यूटरी हैं। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी उसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे, लेकिन फिर भी आपको बता देता हूं कि जो जास्कर है, नुब्रा है, श्योक है, हुंजा, ये इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं। सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब और झेलम ये इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं। ट्रिब्यूटरीज हम अगली आगे वाली क्लास में करेंगे और पहले भी आपको मैं करवा चुका हूं। थोड़ा आगे बढ़ने के बाद देखिए अपना सोर्स जो मानसरोवर लेक से होते हुए उसके बाद रिवर जो है वेस्ट में फ्लो करती है, ऐसे साउथ, साउथ वेस्ट में, और उसके बाद वो बाल्टिस्तान गिलगिट प्रोविंस में एंट्री करती है जो कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का पार्ट है। वैसे तो ये इंडिया का ही पार्ट है, देखा जाए तो ये आपका यहाँ पे आ जाता है, ये आपका बाल्टिस्तान गिलगिट, ठीक है, गिलगिट बाल्टिस्तान बोलते हैं, इसके अंदर एंट्री करती है। तो थोड़ा थोड़ा हर डिटेलिंग आपको जानने की जरूरत है, क्योंकि एग्जाम में कई बार आपसे छोटी छोटी डिटेल्स पूछ लेता है और फिर वहां पे हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। उसके अलावा तो ये मानसरोवर लेक से ओरिजिनेट हुई, लद्दाख रीजन से निकली, उसके बाद ये पाकिस्तान में एंट्री करती है एक जगह पे जिसका नाम है अटोक। तो अटोक में ये जाके प्लेन्स में एंट्री करती है पाकिस्तान के अंदर। उसके अलावा सतलुज, ब्यास, रावी, चेनाब है और झेलम, ये इसको कहाँ मिलती हैं जाके? मिठानकोट में, याद रख लेना मिठानकोट। तो दो जगह है, एक जो है अटोक और एक है मिठानकोट। मिठानकोट में जाके इसमें सारी के सारे ट्रिब्यूटरीज मिलती हैं, बेसिकली सतलुज मिलती है और अटोक में ये प्लेन्स में एंट्री करती है, जैसे गंगा हरिद्वार में प्लेन्स में एंट्री करती है उसी तरह से। अब मिठानकोट के बाद ये साउथवर्ड ट्रेवल करती है और अरेबियन सी में जाके ड्रेन हो जाती है ईस्ट ऑफ कराची। ये यहाँ पे खास इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि एक बार ये यूपीएससी में आई गेस 2013 में या 2014 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ईस्ट ऑफ कराची। क्वेश्चन अभी मेरे पास नहीं है, आगे, आगे जब हम drainage system पढ़ेंगे तो उस क्वेश्चन को मैं लेके आऊंगा, बट ये भी यूपीएससी का क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा चुका है, ठीक है। अब इंडस रिवर जो है उसको काफ़ी जेंटल स्लोप होता है, बहुत स्टीप स्लोप नहीं होता है, 29 किलोमीटर इसकी लेंथ होती है जो कि काफ़ी बड़ी रिवर है। इस 2900 किलोमीटर में से लगभग इसका वन थर्ड वो इंडिया से, आ, इंडिया में फ्लो करता है, बाकी टू थर्ड पाकिस्तान में फ्लो करता है बेसिकली, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप यहाँ पे देख लीजिएगा। और इंडिया पाकिस्तान के बीच में इंडस वाटर ट्रीटी हुई थी 1960 में, जिसके तहत 20% जो वाटर है इंडस और इसके ट्रिब्यूटरीज का इंडिया यूज करेगा, बाकी 80% यूज जो है वो पाकिस्तान करता है। बेसिकली यहाँ पे जो अ, जैसे हमारी सतलुज होगी, ब्यास और रावी, इन तीनों का पानी तो इंडिया यूज कर सकता है, चेनाब, झेलम और इंडस, इसका वाटर जो है वो पाकिस्तान यूज कर सकता है। तो क्या इसका मतलब यह है कि इंडिया इसका पानी बिल्कुल भी यूज नहीं कर सकता? ऐसा नहीं है। देखिए जो इंडिया वाली टेरिटरी में चेनाब है या झेलम है या इंडस है, इसका इंडिया यूज कर सकता है, लेकिन शर्त यह होती है, कंडीशन ये होती है कि आप उसके फ्लो को चेंज नहीं कर सकते, फ्लो को कम नहीं कर सकते, उसके पानी को डाइवर्ट नहीं कर सकते, ठीक है। उसे कहते हैं फ्लो ऑफ द रिवर, ठीक है, flow of the river project होता है वो, यानी कि उसके फ्लो को आप डिस्टर्ब मत कीजिए। उसके अलावा आपको अगर यहाँ पे कोई हाइड्रो पावर प्लांट वगैरह बनाना है तो आप आराम से बना सकते हो, ठीक है। चलिए बात करते हैं गंगा river system की। गंगा को जो है जहां से ओरिजिनेट होती है गंगोत्री से, गंगोत्री ग्लेशियर जो है one of the largest glacier है हिमालय का, वहां से ओरिजिनेट जब गंगा होती है तो उसको भागीरथी कहा जाता है, उसको गंगा नहीं कहा जाता है। एक भागीरथी होती है, एक अलकनंदा होती है। तो जो भागीरथी और अलकनंदा, ये दो हेड स्ट्रीम्स होती हैं जो देवप्रयाग में आके मिलती हैं। देवप्रयाग के बाद इसको गंगा कहा जाता है, देवप्रयाग से पहले इसको गंगा नहीं कहा जाता है, ठीक है। एक दिखा देता हूं आपको, मेरे पास थोड़ा सा था शायद ये पंचप्रयाग का मैंने कुछ डायग्राम तो किया था, हाँ देखिए ये रहा, ठीक है। तो यह यहाँ पे क्लियरली आप देख सकते हो कि ये जो आपकी यहाँ से रिवर आ रही है, ये जो ब्लू कलर में आपको नजर आ रहा है, ये ब्लू कलर वाली जो है वो आपकी अलकनंदा, ठीक है, अलकनंदा।
उसके अलावा जो ये गंगोत्री है, यहां से आपकी आ रही है भागीरथी, इधर से आ रही है आपकी अलकनंदा। तो अलकनंदा जब यहां से ओरिजिनेट होती है बद्रीनाथ से होते हुए, तो नीचे की तरफ आती है, तो पहले इसमें धौली गंगा मिलती है, कहां पे? विष्णु प्रयाग में, विष्णु प्रयाग में। उसके अलावा जो नंदाकिनी रिवर होती है वो मिलती है नंद प्रयाग में। उसके अलावा जो आपकी पिंडार रिवर होती है वो मिलती है कर्ण प्रयाग में। ऊपर से फिर आपकी जो है एक मंदाकिनी रिवर आती है, वो आगे मिलती है रुद्र प्रयाग में। उसके बाद आपकी भागीरथी और अलकनंदा मिलती है देवप्रयाग में। देवप्रयाग के बाद इसको कहा जाता है गंगा। उससे पहले भागीरथी और अलकनंदा इसकी दो हेड स्ट्रीम्स होती हैं। इसके लिए प्रॉपर ट्रिक्स मैंने आपको उस वीडियो में बता रखे हैं, तो आज हम लोग ट्रिक्स नहीं करेंगे क्योंकि फिर वो ज्यादा लंबी क्लास हो जाएगी। सिर्फ उतनी ही लिमिटेड रखेंगे जितना हमारे NCERT में दिया हुआ है। लेकिन एक चीज आपको समझनी पड़ेगी कि कोई भी रिवर जहां से ओरिजिनेट होती है वो अपनी ओरिजिनल फॉर्म में ओरिजिनेट नहीं होती है। बहुत छोटी छोटी डिस्ट्रीब्यूटरी और ट्रिब्यूटरीज उसमें आके मिलती हैं, छोटी छोटी स्ट्रीम्स आके मिलती हैं। ऐसे ही गंगा के साथ भी होता है। तो Ganga after Devprayag it is called Ganga, but before Devprayag it is called Bhagirathi और Alaknanda. These are the two head streams. उसके अलावा हरिद्वार में ये प्लेन में जाके एंट्री करती है। ये तो बहुत पुराना पॉइंट है, सभी को पता है इसके बारे में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो गंगा की जो ट्रिब्यूटरी होती है वो मिलने मिलने के बाद, उसके अलावा एक और बहुत मेजर ट्रिब्यूटरी होती है गंगा की, उसका नाम है यमुना, ठीक है। यमुना इसकी कौन सी ट्रिब्यूटरी है? राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। उसके अलावा कुछ और ट्रिब्यूटरी भी है, जैसे आपका घाघरा, गंडक, कोसी, ठीक है, ये रिवर भी इसमें आके मिलती हैं। यमुना जो है वो यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है, यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है। और फाइनली इलाहाबाद, जिसको आज आजकल क्या कहा जाता है, प्रयागराज, वहां पे जाके इसमें मिल जाती है। उसके अलावा आपके जो घाघरा है, गंडक है, कोसी है, ये नेपाल हिमालय से ओरिजिनेट होती है। थोड़ा सा आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूं अगर अपने पास है तो, ठीक है। हाँ जी, ये थोड़ा सा आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो देखिए ये रही आपकी, इधर से आती है यमुना, यमुना यहाँ से बहते हुए बहते हुए और यहाँ पे जाके मिलती है, यहाँ पे जगह है प्रयागराज, ठीक है, प्रयागराज। इधर से ये हमारी निकलती है, देखिए गंगा, गंगा यहाँ से आती है, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया आपका गंगोत्री ग्लेशियर, जहाँ से भागीरथी निकलती है। उसके अलावा इसमें जैसे यहाँ पे गोमती रिवर है, वो भी आके मिलती है। गोमती रिवर के किनारे पे कौन सा सिटी बसा हुआ है? लखनऊ बसा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आ जाती है आपकी शारदा, ठीक है, ये आपकी आ जाती है घाघरा, ठीक है। उसके बाद आ जाती है गंडक, ठीक है। ये कुछ रिवर्स हैं इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं। उसके अलावा साउथ इंडिया से भी गंगा में एक ट्रिब्यूटरी आके मिलती है जिसका नाम होता है सोन। और उसके अलावा हमारी हो गई यमुना, यमुना तो खैर हमारी है ही, ठीक है, यमुना। अब यमुना की अलग अलग ट्रिब्यूटरीज हैं, जैसे चंबल जो है वो यमुना की ट्रिब्यूटरी है, चंबल, ठीक है। उसके बाद आपकी आ जाती है यहाँ पे काली सिंध, उसके बाद आ जाती है आपकी सिंध, ये सब यमुना की ट्रिब्यूटरी हैं। फिर आ जाती है आपकी बेतवा, ठीक है, बेतवा आ जाती है। फिर आपकी आ जाती है केन, और इब, ये सब आपकी ट्रिब्यूटरी है यमुना की। चंबल की एक ट्रिब्यूटरी है जिसे कहा जाता है बानस, ठीक है, बानस ट्रिब्यूटरी है। तो ये छोटी छोटी चीजें आपको NCERT में इतना नहीं दिया हुआ है, इस NCERT में आगे वाली फ्यूचर वाली क्लास में हम लोग इसको ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, एक एक ट्रिब्यूटरी के बारे में, left bank right bank and all that. लेकिन पहले आपको मैं काफ़ी डिटेल में ये करवा चुका हूँ, तो I hope आपको ये सब आइडिया पहले से ही होगा, ठीक है, ऐसा मैं मान के चलता हूँ क्योंकि हम लोग इसको ऑलरेडी कर चुके हैं। तो कहता है कि गंगा जो इसकी ट्रिब्यूटरी होती हैं, ये जो है इनकी जो ये इनके अंदर काफ़ी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, सेडिमेंट्स होते हैं, अलूवियल सॉइल होती है, तो वो काफ़ी एनरिच होती हैं। इसलिए जो एरिया है ना, जो पूरा आपका गंगा वाला जो और ट्रिब्यूटरीज और ये जो drainage system है इसका, वो काफ़ी रिच होता है। वहाँ की जो सॉइल भी काफ़ी फर्टाइल होती है और एग्रीकल्चर के लिए काफ़ी सूटेबल होती है। उसके अलावा चंबल, बेतवा, सोन वगैरह वो तो मैंने आपको करवा ही दिया, जो यमुना की ट्रिब्यूटरी होती हैं। सोन तो वो गंगा की ट्रिब्यूटरी है, चंबल और बेतवा और बानस, ठीक है, वो आ, सिंध, केन, वो सब आपकी यमुना की ट्रिब्यूटरी हो जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो क्या कहता है, नमामि गंगे प्रोग्राम हम लोगों ने 2014 में चलाया था, ठीक है। एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है। फ्लैगशिप प्रोग्राम का मतलब ये होता है कि ये इस प्रोग्राम के अंदर और भी छोटे-छोटे प्रोग्राम होते हैं। इसके दो बहुत मेन मोटिव होते हैं, एक होता है गंगा के पोल्यूशन को कम करना और दूसरा उसको कंजर्व करना। ये नमामि गंगे के बेसिकली यहाँ पे दो चीजें हैं। अब जब गंगा आगे आगे धीरे धीरे बढ़ती रहती है तो वेस्ट बंगाल में जाती है। वेस्ट बंगाल में जाने के बाद देखिए जैसे जैसे गंगा आगे जाके स्लो हो जाती है ना बहुत ज्यादा, तो वो अलग अलग ब्रांचेस में डिवाइड हो जाती है, जिसे कहा जाता है डिस्ट्रीब्यूटरी। एक होता है ट्रिब्यूटरी, एक होता है डिस्ट्रीब्यूटरी। देखिए जब छोटी छोटी रिवर्स मिलने लगती हैं तो इसे कहते हैं ट्रिब्यूटरी, जो बड़ी रिवर बनाती है, ये हमारी मेन रिवर है। और यही मेन रिवर आगे जाके जब बहुत ज़्यादा स्लो हो जाती है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा लोड हो जाता है, तो अलग-अलग छोटे-छोटे चैनल्स में डिवाइड हो जाती है, छोटे-छोटे चैनल में डिवाइड हो जाती है, जिसे कहा जाता है डिस्ट्रीब्यूटरी। यानी कि इसके पानी को डिस्ट्रीब्यूट यूज कर, करने के काम आती है और बाद में ये डिस्ट्रीब्यूटरी बे ऑफ बंगाल में जाके ड्रेन हो जाती है, तो एक डेल्टा बनाती है जिसे कहता है सुंदरबन डेल्टा, ठीक है। तो जैसे ही ये वेस्ट बंगाल में आगे जाती है, बढ़ती है, तो एक डिस्ट्रीब्यूटरी इसमें से निकलती है जिसे कहा जाता है हुगली। क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरी का नाम है हुगली। हुगली पे हम लोगों ने एक फरक्का में, फरक्का जगह है वेस्ट बंगाल में, वहां पे एक डैम बनाया हुआ है जिसे कहा जाता है फरक्का बराज। क्या कहते हैं, फरक्का बराज। वैसे इसका पूरा नाम भागीरथी हुगली होता है, लेकिन आप इसे हुगली भी कह सकते हो। तो इसकी एक डिस्ट्रीब्यूटरी है। हुगली जो है वो गंगा की नदन मोस्ट डिस्ट्रीब्यूटरी है, ये भी आपको याद रखना है, सबसे नदन मोस्ट। उसके आगे और भी छोटी-छोटी निकलती हैं इसमें से, वो हमारा ज्यादा कंसर्न नहीं है। कहता है फिर उसके बाद वो साउथ, जैसे अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो। देखिए जैसे गंगा यहाँ पे आती है तो यहाँ पे आ, दो भागों में डिवाइड हो जाती है, एक आपकी बन जाती है यहाँ पे देखिए हुगली, ठीक है, और एक आपकी चली जाती है गंगा, जो मेन है वो आपकी वेस्ट बांग्लादेश में एंट्री कर जाती है। यहीं पे फरक्का में बराज बना रखा हम लोगों ने, जिसमें क्योंकि कलकत्ता जो है ना वो हुगली रिवर के ऊपर ही है। अब कलकत्ता एक बहुत बड़ा पोर्ट है, अब उस पोर्ट के अंदर पानी चाहिए, तो कई बार फरक्का बराज से हम लोग क्या करते हैं, गंगा का थोड़ा पानी फरक्का में, इसमें हुगली में डाइवर्ट कर देते हैं ताकि वहां पे वाटर का लेवल बना रहे और शिप्स वगैरह वो आ जा सकें, ठीक है। उसके अलावा हुगली की फर्दर एक और यू नो ट्रिब्यूटरी होता है जिसे कहा जाता है दामोदर। तो ये हमारी दामोदर है, तो दामोदर रिवर के अंदर काफी ज्यादा फ्लडिंग आती है, इसलिए दामोदर को कहा जाता था सोरो ऑफ बंगाल। लेकिन आजकल तो सोरो नहीं है, क्योंकि हम लोग ने दामोदर के ऊपर भी एक मल्टी, मल्टीपर्पज, अ, रिवर प्रोजेक्ट बनाया हुआ है, डीवीसी, डीवीसी जिसको कहा जाता है, अलग-अलग पर्पज के लिए। तो एक मैं थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया करवा रहा हूं। खैर, आप मुझे ये बताइए कि जब गंगा बांग्लादेश के अंदर एंट्री करती है, इसका तो नाम चेंज हो जाता है, इसका क्या नाम होता है? दो ऑप्शन आपको देता हूं, जमुना, मेघना, ठीक है, मेघना, जमुना, ठीक है। कुछ ऑप्शन आपको देता हूं, only one, only two, both and none, ठीक है। ये चार ऑप्शन आपको देता हूं, आपको बताना है कि गंगा जब बांग्लादेश में एंट्री करती है तो उसका क्या नाम है। Only one, only two, both और नन। सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन कुछ बच्चे इसमें भी कंफ्यूज हो जाएंगे, मुझे पता है, क्योंकि मैंने क्वेश्चन आपको इसी तरीके से पूछा ही है। चलिए आगे कहता है सुंदरबन डेल्टा तो बनाता ही है, ठीक है। बाद में जब दोनों, अ, एक तरफ से ब्रह्मपुत्र आती है, इधर से गंगा आती है, तो दोनों मिल जाती हैं, मिलने के बाद वो एक डेल्टा बनाती है जिसे कहा जाता है सुंदरबन डेल्टा। क्यों इसे सुंदरबन डेल्टा कहा जाता है? क्योंकि वो जो मैंग्रोव्स हैं वहां पे, वहां पे सुंदरी ट्री पाया जाता है, इसी वजह से इसको सुंदरबन डेल्टा बोलते हैं। दुनिया का लार्जेस्ट डेल्टा है ये और फास्टेस्ट ग्रोइंग है, मतलब अभी भी काफी ज्यादा फास्ट ग्रो कर रहा है। रॉयल बंगाल टाइगर आपको यहाँ पे मिलते हैं और ये काफी इंटरेस्टिंग है क्योंकि रॉयल बंगाल टाइगर यहाँ पे भैया बहुत अच्छे स्विमर्स हैं। वैसे जनरली जो टाइगर्स होते हैं स्विमर्स नहीं होते हैं, लेकिन यहाँ पे होते हैं और वो फिश बहुत चाव से खाते हैं, ठीक है, फिश बहुत चाव से खाते हैं। गंगा की जो ओवरऑल लेंथ है वो होती है 2500 किलोमीटर। देखिए अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं वाटर डिवाइड की। थोड़ा सा आपको डायग्राम में ही लेके चलता हूं मैं, क्योंकि डायग्राम से करेंगे तो ज्यादा मजा रहेगा। ए, कहाँ गया हमारा डायग्राम? हाँ जी, ये रहा हमारा डायग्राम। देखिए इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे इरेज कर देता हूँ तो अच्छे से समझ जाएंगे हम लोग, ठीक है। चलिए देखिए ध्यान से देखो, तो ये जो आपकी रिवर है ये आती है आपकी सतलुज रिवर। कौन सी रिवर है? सतलुज। उसके अलावा ये जो आपकी यहां से रिवर आती है ये आ रही है आपकी कौन सी रिवर? गंगा रिवर, ठीक है। और यहां से आ रही है आपकी यमुना रिवर। अब देखिए सतलुज river system, जो सतलुज रिवर है वो इंडस river system का पार्ट है। जो आपका गंगा है ये आपका गंगा river system का पार्ट है। यमुना भी इसके अंदर इंक्लूड हो गया क्योंकि यमुना उसकी ट्रिब्यूटरी है। दोनों बिल्कुल क्लोज क्लोज हैं, बहुत दूर नहीं है। तो यहां पे एक सिटी पड़ता है जिसे कहते हैं अंबाला। क्या कहते हैं? अंबाला। अंबाला इन दोनों river system के बीच में डिवाइडर का काम करता है। तो इसके एक तरफ रह जाता है सतलुज river system, दूसरी तरफ रह जाता है गंगा river system. आपको ये याद रखना है, Ambala is that divider city. ठीक है, छोटी छोटी चीजें हैं लेकिन एग्जाम में यही चीजें जब पूछी जाती हैं तो हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, याद रहेगा आपको अंबाला। चलिए, अंबाला से क्योंकि मेरा खुद मेरा मेरा कॉलेज अंबाला में था, तो अंबाला का जब यहाँ पे नाम आया तो काफ़ी अच्छा लगा देख के। ठीक है, तो एक वाटर डिवाइड होता है बेसिकली। तो अंबाला से लेके सुंदरबन डेल्टा के बीच में 1800 किलोमीटर की इंडस की, इसकी गंगा की लेंथ होती है, और इससे ऊपर 700 किलोमीटर अंबाला से जो है वो ऊपर चला जाता है, तो 2500 किलोमीटर टोटल इसकी लेंथ होती है। सोचने की बात यह है कि जो हरिद्वार से लेके सुंदरबन डेल्टा के बीच में ये जो एरिया है बहुत ज़्यादा प्लेन एरिया है, सिर्फ 300 मीटर इसकी एवरेज हाइट होती है, तो कितना ज़्यादा प्लेन एरिया है, है ना। और इसी वजह से, क्योंकि प्लेन होने की वजह से वो मिएंडर बनाता है, क्योंकि रिवर जब प्लेन एरिया में जाती है तो स्लो हो जाती है और वो मिएंडरिंग बनाती है। इसलिए इस आपको यूपी में, बिहार में, झारखंड में, वेस्ट बंगाल में बहुत सारे मिएंडर आपको देखने को मिलते हैं। इवन बिहार और वेस्ट बंगाल में आपको काफ़ी ऑक्सबो लेक्स भी देखने को मिलती हैं, ऑक्सबो लेक्स। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं ब्रह्मपुत्रा river system. ब्रह्मपुत्रा भी मानसरोवर लेक के बिल्कुल पास में से ही ओरिजिनेट होती है, तिब्बत में से ओरिजिनेट होती है। ठीक है, जहां पे इंडस और सतलुज का सोर्स है उसी के पास है। इंडस से लंबी होती है ब्रह्मपुत्रा रिवर, इंडस से थोड़ी सी लेंथ इसकी जो है वो ज्यादा होती है। ठीक है, काफी ज्यादा पार्ट तो ब्रह्मपुत्रा का आउटसाइड इंडिया ही फ्लो करता है, लेकिन नामचा बरुआ के पास में, you very well know, Namcha Barwa हम लोगों ने हिमालय के बारे में पढ़ा था। नामचा बरुआ के पास से आपकी जो ब्रह्मपुत्रा है वो एकदम से नीचे की तरफ टर्न लेती है, साउथवर्ड टर्न लेती है, यू टर्न लेती है, और वहां पे इसको कहा जाता है दिहांग। क्या कहते हैं? दिहांग। अरुणाचल प्रदेश में इसको कहा जाता है दिहांग। उसके बाद इसमें एक और रिवर आके मिलती है जिसे कहा जाता है दिबांग, लोहित। ये सब इसकी ट्रिब्यूटरी होती है ब्रह्मपुत्रा की। थोड़ा सा आपको दिखा देता हूं, शायद था मेरे पास। देखिए मसाला मैं आपके लिए सब रखता हूं, आप सिर्फ करने वाले बनिए। ठीक है, देखिए तो ये हो जाती है आपकी ब्रह्मपुत्रा रिवर। तो ये जो देखिए वहां पे इसको सियांग भी कहा जाता है। तो आपकी जो ये सियांग है और यहां से इसके दिबांग जो है इसके अंदर ट्रिब्यूटरी आके मिल जाती है, फिर लोहित मिल जाती है, सब इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं। ठीक है, बूढ़ी दिहांग आपका ये जो है वो दिखाऊ हो गया, धनसिरी हो गया, कपिली हो गया, ये सब इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं। उसके अलावा आपके सुबानसिरी, ठीक है, ये आपका भरेली, उसके बाद आ जाता है भरौंडी, आ जाता है मानस, संकोश, तीस्ता, ये सब इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं। और यू वेरी वेल नो कि जैसे जैसे अब ब्रह्मपुत्रा जो रिवर है ना वो किसी एक पर्टिकुलर चैनल में से फ्लो नहीं करती है, क्योंकि ब्रह्मपुत्रा रिवर इतनी ज़्यादा बड़ी होती है और आसाम बहुत ही एक प्लेन एरिया में रहता है, इसी वजह से बहुत सारी डिस्ट्रीब्यूटरीज आपको यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा की देखने को मिलती हैं, छोटी बड़ी डिस्ट्रीब्यूटरी। और यहीं पे कहीं जो है वो एक रिवराइन आइलैंड भी बनाता है जिसे कहा जाता है मजोली। क्या कहते हैं? मजोली रिवराइन आइलैंड जिसको कहा जाता है। ठीक है, चलिए तो आसाम में ही यहाँ पे एक जगह है सदिया और यहाँ पे आ जाती है धुबरी, सदिया और धुबरी। तो सदिया में ये आसाम में एंट्री करती है, धुबरी में ये बांग्लादेश में एंट्री करती है। सदिया और धुबरी के बीच में जो जगह होती है यहीं पे इसको कहा जाता है ब्रह्मपुत्रा। इससे पहले इसको कहा जाता है सियांग, ठीक है, सियांग। और जब तिब्बत में होती है इसको कहा जाता है सांगपो। अलग अलग नाम होते हैं इसके, तो याद रहेगा आपको। और इवन आपका ये जो सदिया और धुबरी होता है ये इंडिया का नेशनल वाटरवे टू भी होता है। क्या होता है? नेशनल वाटरवे टू, ठीक है, याद रहेगा आपको सबको। चलिए, कहता है Brahmaputra is also known as the Tsangpo in the Tibet, आपको मैंने बता दिया। और बांग्लादेश में इसको कहा जाता है जमुना। तो एक तरफ से आती है गंगा, एक तरफ से आती है जमुना, दोनों के मिल से बन, मिलने से बनती है मेघना, ठीक है, क्या बनती है? मेघना। चलिए जी, थोड़ा फास्ट करवा रहा हूँ क्योंकि आप सबको ये चीज़ें मैं पहले काफ़ी डिटेल में करवा चुका हूँ। आने वाली क्लासेस में थोड़ा और डिटेल में इसको हम लोग पढ़ेंगे। कहता है तिब्बत से और भी जो है छोटी छोटी रिवर जो निकलती हैं बहुत सारी, जो आपकी यूपी में और बिहार में एंट्री करती हैं और वो सिल्ट वगैरह लेके आती हैं। बहुत ज़्यादा वॉल्यूम होता है उनका, और वॉल्यूम होने की वजह से आसाम वगैरह में वो बहुत ज़्यादा फ्लड भी हर साल करती हैं। आसाम की फ्लड तो जो हमारा वहाँ पे काजीरंगा पार्क है या पोबित्रा है, मानस है, उसके अंदर फ्लड आता ही आता है ना, और बहुत ज़्यादा डिपॉजिट वो वहाँ पे करती है। तो ब्रह्मपुत्रा रिवर एक you know, और इसको कंट्रोल भी हम लोग नहीं कर पाते हैं। क्यों नहीं कर पाते हैं? क्योंकि जो आपका यहाँ पे जो हिमालय है ना, उसका सदर्न स्लोप काफ़ी स्टीप है और नदर्न स्लोप जो है वो जेंटल है। तो इतना सदर्न स्टीप स्लोप होने की वजह से रिवर जो है ना यहाँ पे बहुत फास्ट फ्लो करती हैं। फास्ट फास्ट होने की वजह से उनको कंट्रोल हम लोग नहीं कर पाते हैं, और क्योंकि वो फास्ट होती हैं इसलिए बहुत सारा you know silt और सैंड अपने अंदर लेके आती हैं, और बाद में वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लड भी आता है, ठीक है। वो थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें आप यहाँ पे देख लीजिए। उसके अलावा गंगा river system का मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये ट्रिक वगैरह, ठीक है। Ramganga, Gomti, Sharda, Ghaghara and all that, ये इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, ये इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। ये तो आप पॉइंट को छोड़ दीजिए, कोई बात बड़ी बात नहीं, आगे कर लेंगे इसको, ठीक है। चलिए, उसके अलावा आपकी आ जाती है पेनिनसुलर रिवर। पेनिनसुलर रिवर के बारे में आपको मैंने बता दिया कि आपका जो वेस्टर्न घाट होता है ये क्या होता है, वाटर डिवाइड होता है, है ना। जैसे ये आपका इंडिया है, ये आपका है वेस्टर्न घाट, ये वाटर डिवाइड होता है। तो जो रिवर वेस्टर्न घाट के ईस्ट साइड से निकलती हैं वो ईस्ट में ही फ्लो करती हैं, जैसे आपकी गोदावरी, कृष्णा है ना, कावेरी, महानदी, इसी तरफ ही फ्लो करती हैं। और जो रिवर आपका ईस्ट में जनरेट ओरिजिनेट होती हैं वो ईस्ट में ही फ्लो करती हैं, वो कहाँ ईस्ट, वो ईस्ट में ही फ्लो करती हैं, क्योंकि आपका जो वेस्टर्न घाट होता है ये वाटर डिवाइड होता है। क्या होता है? वाटर डिवाइड होता है, जबकि आपका हिमालय वाटर डिवाइड नहीं होता है। कुछ रिवर्स इसने एग्जाम्पल दिया है, जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, है ना, ये सारी की सारी रिवर ईस्टवर्ड फ्लो करती हैं, वेस्ट टू ईस्ट, ठीक है। और ये डेल्टा बनाती हैं, क्या बनाती हैं? डेल्टा। लेकिन जो रिवर वेस्टवर्ड फ्लो करती हैं, जो अरेबियन सी में ड्रेन करती हैं, मोस्टली उनमें से एस्चुरी बनाती हैं।
एस्चुरी, क्योंकि उनकी स्पीड काफी ज्यादा होती है। तो इसलिए देखिए जब, जब स्पीड स्लो होती है ना रिवर की, तो उसके अंदर जो सैंड सिल्ट वगैरह होता है उसको वो धीरे धीरे डिपॉजिट करता है और डेल्टा बनाता है। लेकिन जब स्पीड बहुत फास्ट होती है तो वो ओशियन के अंदर एकदम से ड्रेन हो जाता है, उसको बेचारी को टाइम ही नहीं मिलता डेल्टा बनाने का। उसे कहा जाता है क्या? एस्चुरी कहा जाता है, एस्चुरी। उसके अलावा हमारे यहाँ पे कुछ वेस्ट फ्लोइंग रिवर भी हैं, जैसे आपका नर्मदा हो गया, तापी हो गया, ठीक है। ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर होती हैं जो अरेबियन सी में ड्रेन करती हैं और साइज भी इनका कंपैरेटिवली काफी छोटा होता है। एक एक रिवर के बारे में जाके देख लेते हैं। पहले बात करते हैं नर्मदा बेसिन के बारे में। नर्मदा कहाँ से ओरिजिनेट होती है? अलकनंदा, ओ सॉरी, अमरकंटक की पहाड़ियां कहाँ पे पड़ती हैं? मध्य प्रदेश में, वहां से ओरिजिनेट होती हैं। ओरिजिनेट होने के बाद ये वेस्टवर्ड फ्लो करती हैं और रिफ्ट वैली बनाती हैं। पहले मैंने आपको बताया था कि आपका जो विंध्या सतपुड़ा होता है इंडिया में, ये ब्लॉक माउंटेन का पार्ट है। ब्लॉक माउंटेन हमेशा रिफ्ट वैली बनाती हैं, जैसे आपकी अफ्रीका में बनाती हैं ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली ना, ईस्टर्न अफ्रीकन रिफ्ट वैली। तो रिफ्ट वैली में से फ्लो करती हैं। दिखा देता हूं आपको, यहाँ पे दिया हुआ है डेफिनेटली, ठीक है। तो देखिए ये है आपकी नर्मदा, तो ये यहाँ से मध्य प्रदेश में से ओरिजिनेट होती हैं अमरकंटक की पहाड़ियों से। उसके बाद ये वेस्टवर्ड फ्लो करती हैं, वेस्टवर्ड फ्लो करती हैं और यहाँ पे जाके गल्फ ऑफ खंबत में ड्रेन हो जाती हैं। इसके एक तरफ पड़ता है आपका विंध्या पड़ता है, एक तरफ आपका सतपुड़ा पड़ता है। तो विंध्या और सतपुड़ा के बीच में नर्मदा फ्लो करती है। विंध्या और सतपुड़ा जो है वो रिफ्ट बनाती हैं, रिफ्ट वैली बनाती हैं, ठीक है, रिफ्ट वैली, क्योंकि ये ब्लॉक, ब्लॉक माउंटेन का पार्ट है, फोल्ड माउंटेन नहीं है जैसे हिमालय, ये ब्लॉक माउंटेन है, ऑलरेडी आपको मैं करवा चुका हूं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कहाँ पहुंचे हम? हाँ हाँ जी, यहाँ पहुंचे। देखिए कहता है कि नर्मदा रिवर काफी फेमस है क्योंकि जबलपुर में आपको यहाँ पे मार्बल रॉक्स देखने को मिलती हैं, मार्बल के लिए बहुत फेमस है। उसके अलावा ये धुआंधार फॉल भी यहाँ पे बनाता है। धुआंधार फॉल बहुत ही एक इंपॉर्टेंट फॉल है इंडिया का। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में क्या बताना है, जल्दी टाइप करो, या मुझे ये बताइए कि इंडिया का जो सबसे हाईएस्ट फॉल है वो कौन सी रिवर पे है और उसका नाम क्या है, क्या है उसका नाम और क्या है, कौन सी रिवर पे पाया जाता है, ठीक है। चलिए जी ये हो गया, हाँ जी, और कुछ नहीं है यहाँ पे खास ऐसा। चलिए कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, कुछ क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं। कहता है, आ, ये यूपीएससी का ही क्वेश्चन है, कहता है consider the following statement with respect to the Wular lake. Wular lake India की सबसे लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, ठीक है। वुलर लेक क्या कहता है, it is located in Kashmir, it was created by the tectonic activity, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, and it is fed by the river Jhelum. ये आपको बताना है मुझे कमेंट सेक्शन में, थोड़ा सा इसके बारे में रिसर्च कीजिए। अगली क्लास में हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, इस क्लास में डिटेलिंग में नहीं पढ़ने की जरूरत है, लेकिन इसका आंसर आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन कहता है, ये देखिए ये भी यूपीएससी का क्वेश्चन है, कहता है consider the following rivers Brahmani, Nagavali, Subarnarekha and Vamsadhara, which of the following river rise from the Eastern Ghats. बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ईस्टर्न घाट से कौन सी ओरिजिनेट होती है? तो one and two, two and four, three and four and one and three. ये आपके लिए होम असाइनमेंट है, सबका सब होम असाइनमेंट करना है, इनको फाइंड आउट करना है और उसके बाद आपको ये कमेंट सेक्शन में आंसर भी देना है, क्योंकि यूपीएससी का क्वेश्चन है इसलिए आपको करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन कहता है फेमस प्लेसेस एक तरफ दिए हुए हैं, पंढरपुर, तिरुचिरापल्ली और हम्पी। ठीक है, हम्पी जो है विजयनगर एम्पायर की कैपिटल हुआ करती थी, one of the largest city हुआ करता था कभी के टाइम में, मोस्ट पॉपुलेटेड सिटी हुआ करता था हम्पी, आजकल तो नहीं है। और अभी विजयनगर को एक नया डिस्ट्रिक्ट भी बना दिया है कर्नाटका में रिसेंटली पिछले हफ्ते ही, तो थोड़ा सा करंट अफेयर भी आपको पता होना चाहिए। कौन कौन सी रिवर है देखिए, चंद्रभागा, कावेरी और मालप्रभा। आपको बताना है कि कौन सा इसमें मैच करना है, one and two, two and three, one and three and one, two and three all. आगे बढ़ता है, नर्मदा रिवर को लेकर क्वेश्चन है, ये भी यूपीएससी का क्वेश्चन है। कहता है the Narmada river flows to the west, okay कोई डाउट नहीं है इसमें, while most other large peninsular rivers flow to the east. क्यों, क्यों फ्लो करती हैं? कहता है it occupies a linear rift valley, definitely आपके जो विंध्या और सतपुड़ा के बीच में लीनियर वैली होती है उसमें से फ्लो करता है। It flows between Vindhya and Satpura, okay. The land slopes to the west from the central India, कहता है द लैंड का जो स्लोप है वो सेंट्रल इंडिया से वेस्ट की तरफ जाता है। ये आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा, आपको बताना है one only, two and three only, one and three only and none. देखिए नन तो नहीं हो सकता क्योंकि इसमें कुछ स्टेटमेंट तो यहाँ पे डेफिनेटली ट्रू आपको नजर आ रही है। ऑल ऑफ द अबव भी नहीं है, अगर किसी को बच्चे का लग रहा है तीनों स्टेटमेंट सही है तो वो भी नहीं है, क्योंकि all of the above option में ही नहीं है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, थोड़ा दिमाग लगाइए, बताइए, क्योंकि धीरे धीरे आगे आने वाली क्लासेस में थोड़ा और डिटेलिंग में हम लोग जाएंगे तो ये आंसर आपको वैसे भी मिल जाने हैं। ठीक है, चलिए जी बात करते हैं कौन सी रिवर के बारे में, कौन सी रिवर है हमारे यहाँ पे। हाँ जी, तापी बेसिन के बारे में बात करते हैं। तापी रिवर की बेसिकली बात कर रहे हैं। कहता है तापी रिवर जो है सतपुड़ा रेंज से ओरिजिनेट होती है, बैतूल डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश में, वहां से चलती है। उसके बाद ये कहाँ पे, नर्मदा के पैरेलल, नर्मदा के पैरेलल पैरेलल वेस्टर्न साइड में फ्लो करती है। देखिए दिखा देते हैं आपको, ठीक है, देखिए जी ये रही आपकी नर्मदा, ये रही आपकी ऊपर विंध्या रेंज, ये रही आपकी यहाँ पे सतपुड़ा रेंज, ये रही आपकी तापी रिवर। तो Tapi river south of Satpura parallel to Narmada, ठीक है, थोड़ा थोड़ा आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे जो है बैतूल डिस्ट्रिक्ट में मध्य प्रदेश में वहां से निकलती है। ठीक है, जो बेसिकली आपका मैकाल रेंज और महादेव रेंज के बीच में कहीं पड़ता है, वहां से ओरिजिनेट होती है। ठीक है, थोड़ी थोड़ी डिटेलिंग है, आपको पता होना चाहिए। कहता है कि जो नर्मदा रिवर का जो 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 तापी रिवर का बेसिन है वो मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र में से निकलता है। बेसिन का मतलब ये होता है कि तापी रिवर इसकी छोटी मोटी जो ट्रिब्यूटरी होती है वो सब मिलके बेसिन बनाती हैं। ठीक है, सब मिलके बेसिन बनाती हैं। उसके अलावा कहता है कि जो आपका कोस्टल प्लेन है, कोस्टल प्लेन जो वेस्टर्न घाट के बीच में और कोस्ट के बीच में है वो कोस्टल प्लेन होता है। वहां पे भी कुछ रिवर जो है वो फ्लो करती हैं, जैसे साबरमती, माही, परियार और भारत पूजा। भारत पूजा के बारे में आपको थोड़ा सा गूगल करना है और आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, अपने नोट्स में भी इसके बारे में लिख लेना है। फिर बात करते हैं गोदावरी रिवर। गोदावरी रिवर की अगर आप बात, बात करते हो तो देखिए आ, इसको मैं थोड़ा इरेज कर देता हूँ, ठीक है। ये जो है आपका आ जाता है इधर गोदावरी रिवर, गोदावरी रिवर, और ये इसकी जो है कुछ ट्रिब्यूटरीज आ जाती हैं गोदावरी रिवर की। तो ये पूरे का पूरा हो जाता है गोदावरी बेसिन, मतलब रिवर एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज, उसको कहा जाता है गोदावरी बेसिन। तो ये साउथ इंडिया की मतलब पेनिनसुलर इंडिया की जो है ये लार्जेस्ट रिवर होती है। कहाँ से ओरिजिनेट होती है? नासिक डिस्ट्रिक्ट से ओरिजिनेट होती है, महाराष्ट्र से। 1500 किलोमीटर की लेंथ होती है, 1500 किलोमीटर की लेंथ होती है। लगभग 50% तो ये महाराष्ट्र से ही फ्लो करती है। उसके अलावा कुछ ये मध्य प्रदेश और you know Orissa, Andhra Pradesh, उसके बेसिन भी ये कवर करती है। इसकी कुछ ट्रिब्यूटरी होती हैं जैसे पूर्णा, वर्धा, प्राणहिता, मंजीरा, वेनगंगा और पेनगंगा। अभी आपको राइट बैंक और लेफ्ट बैंक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसको हम लोग आगे डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी सिर्फ इतना याद रखो कि इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज भी हैं। ऑलरेडी पिछली प्रीवियस क्लासेस में हम लोग काफ़ी ज़्यादा इसको डिटेल में कर चुके हैं। और क्योंकि ये इतनी बड़ी रिवर होती है, बहुत लार्ज एरिया कवर करती है, इसलिए इसको कहा जाता है दक्षिण गंगा। क्या कहा जाता है? दक्षिण गंगा। क्वेश्चन आपके लिए मेरे पास यहाँ पे है, आपको बताना है कि बूढ़ी गंगा किसको कहा जाता है। बूढ़ी गंगा कौन सी रिवर को बूढ़ी गंगा कहा जाता है, ठीक है, यह आपका ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, महानदी बेसिन के बारे में बात करता है। महानदी बेसिन जो है वो कहाँ से ओरिजिनेट होता है? छत्तीसगढ़ की पहाड़ियों से ओरिजिनेट होता है। उसके अलावा ये उड़ीसा से, उसके बाद फ्लो करता है और बे ऑफ बंगाल में फाइनली जाके ड्रेन करता है। 860 किलोमीटर इसकी लेंथ होती है, ठीक है। छत्तीसगढ़, झारखंड और महाराष्ट्र, उड़ीसा वाले एरिया को ये ड्रेन करता है थोड़ा बहुत, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं कृष्णा बेसिन के बारे में। कृष्णा जो है कहाँ से ओरिजिनेट होती है? महाबलेश्वर। देखिए आपको याद रहेगा महाभारत, तो महाभारत में जो कृष्ण जी का कितना इंपॉर्टेंट रोल था, तो इसलिए महा से लेके कृष्णा को आप याद रख सकते हो। 1400 किलोमीटर की लेंथ होती है, मतलब गोदावरी के बाद कृष्णा रिवर ही सबसे लंबी रिवर होती है यहाँ पे, ठीक है। उसके अलावा इसकी जो कुछ ट्रिब्यूटरीज होती हैं जैसे तुंगभद्रा, कोयना, घाटप्रभा, मूसी और भीमा, ये इसकी कुछ ट्रिब्यूटरी होती हैं। लेफ्ट बैंक और राइट बैंक करने की जरूरत नहीं है, उसको हम लोग बाद में कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा सा बस ये ब्रीफली आपको इंट्रोडक्शन दिया हुआ है। बात करता है कावेरी बेसिन के बारे में बात करता है। कावेरी बेसिन जो है वो कहाँ से राइज होती है? वेस्टर्न घाट से ही राइज होती है, ब्रह्मगिरी रेंज, वहां से ये ओरिजिनेट होती है। उसके अलावा फिर ये बाद में बढ़ते हुए तमिलनाडु से क्रॉस करते हुए ये आपका बे ऑफ बंगाल में जाके ड्रेन हो जाती है, साउथ ऑफ कुड्डलोर, ठीक है। ये एक सिटी है तमिलनाडु के अंदर है। 760 किलोमीटर की लेंथ होती है। इसकी कुछ ट्रिब्यूटरी होती हैं जैसे अमरावती, भवानी, हेमावती और काबिनी, ये ऑलरेडी हम लोग क्लास में कर चुके हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो है बहुत बड़ा एक वाटरफॉल बनाती है ये कावेरी रिवर के ऊपर, ठीक है, शिवा समुद्रम फॉल, जिसका नाम है शिवा समुद्रम फॉल, ठीक है। मुझे तो ऐसा लगता है कि शायद मैंने आपके लिए एक लिस्ट निकाली थी, आई होप वो मिलेगी आपको। हम्म, ये तो डैम वाली लिस्ट है, कोई बात नहीं।
हाँ ये देखिए, ये इंडिया के कुछ इंपॉर्टेंट फॉल्स हैं जो आपके सामने हैं। धुआंधार फॉल, ठीक है, चुलिया, यमन, ये आपका आ जाता है यहाँ पे शिवा समुद्रम, दूध सागर, ठीक है, राजप्पा, ठीक है, एलिफेंटा, ये कुछ इंडिया के फॉल्स हैं। ये आपके मैप आपके सामने है। आपने सिर्फ क्या काम करना है, आपने ये बताना है कि ये जो लेक्स हैं वो कौन कौन सी रिवर्स पे हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं ये सारे के सारे फॉल्स, एग्जाम में आपसे पूछ सकता है। कम से कम टॉप फाइव तो आपको पता ही होने चाहिए आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। टॉप फाइव या टॉप टेन, इसको आप याद कर लीजिए, अपने नोट्स में भी इसको लिख सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कहता है आ, कौन सी रिवर के बारे में बात कर रहा है, हाँ आगे ये लेक्स के बारे में बात कर रहा है, ठीक है, लेक्स के बारे में बात कर रहा है। आ, कहता है कि लेक्स जो है वो आ, बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं बहुत सारी चीज़ों को लेके, और लेक्स फ्रेश वाटर प्रोवाइड करवाती हैं, लेक्स जो है वो फ्लड को रोकने का भी काम करती हैं, लेक्स जो है वो बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन का भी काम करती हैं, लेक्स जो है वो ग्राउंड वाटर को रिचार्ज भी करती हैं। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है लेक्स का। कुछ यहाँ पे इन्होंने जैसे डल लेक का एग्जांपल दिया है। डल लेक बहुत फेमस एक टूरिस्ट प्लेस भी है, शिकारा के वहाँ पे जो हाउस बोट्स होती हैं बहुत फेमस हैं, ठीक है। अगर आपको कभी जाना है तो कश्मीर में ज़रूर जाइए, और श्रीनगर जैसे नैनीताल हो गया ना, टूरिस्ट प्लेस है, तो लेक्स से आप इसको कर सकते हो। नैनीताल तो आजकल वैसे काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्लड नैनीताल में आया हुआ है। नैनी रिवर का जो पानी है वो ओवरफ्लो हो गया है और भैया लोगों का जीना मुहाल हो गया, कुछ लोगों की डेथ भी अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे हो गई है, ठीक है। कहता है कि इंडिया में जो मोस्टली रिवर्स हैं वो परमानेंट रिवर्स हैं, मतलब साल भर में पानी रहता है, लेकिन कुछ रिवर्स ऐसी होती हैं जो सीजनल होती हैं, बारिश के मौसम में जो है ज़्यादा वहाँ पे पानी रहता है। उसके अलावा अगर आप पहाड़ी एरिया में जाओ तो आपको वहाँ पे काफ़ी ग्लेशियर लेक्स भी मिलती हैं। ग्लेशियर क्या करता है, ग्लेशियर जो है वो अपने बॉटम में, क्योंकि ग्लेशियर बहुत भारी होता है, भरकम होता है, बहुत बड़ा होता है, इसी वजह से काफ़ी इरोजन कर देता है और उस वो गड्ढा बना देता है। उस गड्ढे में बाद में पानी जो है मेल्ट होके आ जाता है और वहाँ पे एक लेक बन जाती है, ठीक है। इसी तरह से हमारी ऑक्सबो लेक्स भी होती हैं जो रिवर मिएंडरिंग करती है, उसमें से कुछ हिस्सा अलग से रह जाता है जिसे कहा जाता है ऑक्सबो लेक्स, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको पता होना होनी चाहिए। कोस्टल रीजन में जो लेक्स पाई जाती हैं उनको कहा जाता है लगून। क्या कहते हैं? लगून। जैसे चिल्का लेक, पुलिकट लेक है ना, कोलेरू लेक वगैरह आप जो है यहाँ पे भी देख सकते हो। हाँ, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है लेक्स हैं इंडिया की, जैसे आपका ये पुलिकट लेक हो गया, ये चिलिका लेक हो गया, ठीक है। यहाँ पे जो है आपका अलग अलग लेक्स हैं, कुछ मैन मेड हैं, कुछ आपके नेचुरल हैं। जैसे आपको निज़ाम सागर है, ये तो आर्टिफिशियल लेक है क्योंकि डैम वगैरह हमने वहाँ पे बनाए हुआ है। स्टैनली रिजर्वायर जैसे है, ठीक है, भवानी सागर जैसे आपका है, हीराकुंड डैम जो है महानदी के ऊपर हमने बनाया हुआ है, गोविंद वल्लभ पंत सागर जो है, गांधी सागर यहाँ पे बना रखा है, गोविंद सागर, सोमोरीरी बहुत इंपॉर्टेंट लेक है और ये सोल्ट लेक है सोमोरीरी, ठीक है। पांग पेंगांग सो लेक भी यहाँ पे है, जो अभी इंडिया चाइना के बीच में पंगा चल रहा है तो वो सारा इसको लेके ही चल रहा था भैया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेक्स हैं इंडिया की, और भी आप देख सकते हो। तो आपने क्या करना अपने एग्जाम के परस्पेक्टिव से, आपने इंडिया की इस बार एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा गया था यूपीएससी में। आपने क्या करना है, इंडिया की जो कम से कम टॉप टेन जो सोल्ट लेक्स हैं, ठीक है, उनकी लिस्ट आपको तैयार करनी है और टॉप टेन जो फ्रेश वाटर लेक हैं उसकी लिस्ट भी आपको तैयार करनी है। इंडिया की जो सबसे लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है वो कहाँ पाई जाती है? जे एंड के के अंदर पाई जाती है, वुलर लेक जिसका नाम है, ठीक है, इंडिया की fresh largest fresh water lake है। उसके अलावा इंडिया की जो सोल्ट लेक है, जैसे सांभर लेक है, लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक है इंडिया की, जो इनलैंड पाई जाती है, वो आपका राजस्थान के अंदर पाई जाती है, ठीक है। चलिए, तो कुछ कुछ चीजें हैं। कहता है कि most of the fresh water lakes are in the Himalayas, ठीक है, मोस्ट ऑफ द कह रहा है, सभी नहीं कह रहा है, एक्सट्रीम स्टेटमेंट नहीं है। तो वुलर लेक के बारे में कह रहा है, जम्मू के बारे में लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, जो ये चीज़ें मैंने आपको बताया। उसके अलावा डल डल लेक, भीमताल, नैनीताल, लोकटक है ना, वो सारी की सारी बड़ा पानी, बड़ा पानी रिवर जो है वो शिलोंग में पाया जाता है, मेघालय में, ठीक है। तो कुछ कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, तो ये तो होगी सारी नेचुरल लेक। कुछ आर्टिफिशियल लेक भी होती हैं जो मैन मेड होती हैं, जो डैम बना के बनाई जाती हैं, जैसे गोरू गोविंद पंत सागर, भाखड़ा नंगल डैम, निजाम सागर है ना, बहुत सारी जो गोविंद गोविंद वल्लभ पंत सागर, वो सब जो है हीराकुंड, वो सब मैन मेड होती हैं, ठीक है। तो कहता है कि रिवर्स का बहुत रोल होता है इकोनॉमी में। थोड़ा सा मैंने आपको देखा यहाँ पे लिस्ट भी दे रखा है, मेरे पास मसाला सब है, आप करने वाले बनिए। ये इन वर्ल्ड की सबसे इंपॉर्टेंट लेक्स हैं जो आप यहाँ पे देख सकते हो, लेक चाड, ग्रेट लेक्स है ना, ग्रेट लेक्स देख जैसे यहाँ पे हैं। ग्रेट ग्रेट लेक्स को याद करने का मैंने आपको फॉर्मूला भी बताया था, Holmes, Lake Huron, Lake Ontario, Lake Michigan, Lake Erie, Lake Superior. Lake Superior वो है जो दुनिया की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक्स में से आती है, Lake Winnipeg and all that, वो ठीक है, आप लोग यहाँ पे इसको भी देख सकते हो। Are getting this point? आपने यहाँ पे मुझे क्या क्वेश्चन बताना है, ऑलरेडी आपको पता होगा। आपको ये बताना है कि दुनिया की जो सबसे सोल्ट लेक है वो कौन कौन सी है, ठीक है, और दुनिया की सबसे जो डीपेस्ट लेक है वो कौन सी है। ये कुछ क्वेश्चंस हैं आपके लिए। उसके अलावा दुनिया की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है वो कौन सी है, आपको ये बताना है, फ्रेश वाटर लेक, ठीक है। बता सकते हो? बता सकते हो तो बताइए। एक क्वेश्चन और भी पूछ सकता हूं, आप ये बताइए कि इंडिया के वर्ल्ड की जो सबसे हाईएस्ट लेक है, मतलब सबसे हाईएस्ट ऑल्टीट्यूड पे है वो कौन सी है, आप ये भी क्वेश्चन यहाँ पे आंसर कर सकते हो, ठीक है। देखिए सब कुछ है मेरे पास, आप करने वाले बनिए। ये इंडिया के कुछ इंपॉर्टेंट you know डैम्स हैं, कौन सी रिवर पे बने हुए हैं और कौन से स्टेट के अंदर पाए जाते हैं, ये लिस्ट भी आपके आप, हमारे साथ है। तो आप क्या करना है, अपनी वीडियो को पॉज करना है, इसको देखना है, स्क्रीनशॉट इसका लेना है और अपने नोट्स में जाके इसको सेव कर लेना है। सिंपल सा काम है, ठीक है, क्योंकि ये पीडीएफ तो ऑलरेडी आपके पास NCERT है ही, वो तो एक्स्ट्रा डिटेल मैंने आपके लिए डाल दी है यहाँ पे। रिवर पोल्यूशन के बारे में बात करते हैं कि आजकल रिवर का बहुत ज़्यादा पोल्यूशन हो रहा है, क्योंकि म्यूनसिपैलिटी से, इंडस्ट्री से, एग्रीकल्चर से बहुत ज़्यादा पोल्यूशन और न्यूट्रिएंट्स जो है हम लोग रिवर्स के अंदर ऐड करते रहते हैं। अनट्रीटेड सीवेज वगैरह हो गया, वो सारी की सारी चीज़ें हैं। तो इंडिया में जो जो लेक्स हैं भैया ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से एग्रीकल्चर हो चाहे इंडस्ट्री हो, बहुत ज़्यादा पोल्यूट यहाँ पे हो रही हैं, ठीक है। तो आज के drainage system के बारे में इतना ही। देखिए हम लोगों ने बहुत ब्रीफली इसको किया है, इसके कुछ कारण हैं ब्रीफली करने के। एक तो इसका कारण ये है कि NCERT में इतनी ही इंफॉर्मेशन दी हुई है इस NCERT में, फ्यूचर वाली NCERT में ज़्यादा डिटेल दी होगी तो ज़्यादा डिटेल में इसको कर लेंगे। दूसरा कारण ये है कि ऑलरेडी drainage system के बारे में हम लोग ऑलरेडी अपने चैनल पे बहुत डिटेल्ड वीडियोस हम लोगों ने बना रखी हैं। अलग-अलग रिवर्स के ऊपर कौन से डैम बने हुए हैं, कौन से ट्रिक हैं, left bank, right bank, tributary, source, everything is covered in those videos, तो आप वो भी जाके देख सकते हो। इसीलिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पे इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया है। तो NCERT में जितनी इंफॉर्मेशन थी, कोशिश की है कि कुछ यूपीएससी के क्वेश्चंस भी आपको यहाँ पे करवाए जाएं। होम असाइनमेंट टाइप का दिया था आपको, तो आप वो कर लीजिएगा। इन सारे क्वेश्चंस को अपनी नोटबुक में आप लगातार जो है ऐड उसको कर सकते हो, तो over a period of time काफ़ी रिच आपके नोट्स बन सकते हैं। So this is all for the day, thank you very much, all the best, जय हिंद।